निष्ठा, शुद्धता और स्वच्छता का अक्ष हमारे जहन में बैठ जाता है और छठ महापर्व का मुख्य आकर्षण हमें घाटों में नजर आता है। नमस्कार, मैं साक्षी झा एक बार फिर आपका स्वागत करती हूँ hazaribagh updates में। hazaribag के हृदय स्थल कहे जाने वाली जगह झील में आप तस्वीरों के माध्यम से देख सकते हैं लोग साफ सफाई में जुटे हुए हैं घाट का निर्माण करने के लिए, अपनी जगह संरक्षित करने के लिए। तो आइए जुड़ते हैं कुछ लोगों से और जानते हैं कि वो क्या कुछ कहते हैं। हमारे साथ यहाँ एक भैया मौजूद है, आइए जानते हैं इनसे कि ये क्या कहते हैं। तो भैया, छठ पर्व नहीं गर्व है हमारा, इस पे आपका क्या कहना है?
बिल्कुल सही है, छठ पर्व नहीं गर्व है हमारा। इसके लिए हम जो बाहर भी रह रहे हैं, हम छठ के लिए केवल आ रहे हैं यहाँ पर। तो ये छठ एक पर्व नहीं है, ये हमारा एक इमोशन है। हम हर त्यौहार छोड़ सकते हैं, लेकिन छठ के लिए हमें आना ही आना है।
काफी उत्साह रहती है छठ को लेकर। तो घर में आपका कौन कौन कर रहा है इस बार छठ?
जी जी, मेरी मम्मी, मेरी बड़ी मम्मी, मेरी मामी, ये लोग करती है। हर हर साल छठ होता है हमारा, हर साल झील पर ही आना रहता है हमारा। यही देख सकते हैं अभी घाट बनाने का हमारा तैयारी चल रहा है, अभी वही काम हो रहा है हमारा।
जी, कब से लगे हुए हैं घाट के निर्माण में आप?
ये तो हम करीब सुबह हम ग्यारह बजे आए थे, एक घाट हमारा हो गया, एक और पर अभी काम चल रहा है हमारा।
ऐसे आप घाट संरक्षित कर लेते हैं ताकि लोगों को अर्घ के दिन दिक्कत ना हो।
जी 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 जी, ये दुर्गा पूजा के वक्त ही हमने यहाँ पर नाम लिख लिया था। हर कोई यहाँ यही करता है, नहीं तो बहुत लोगों को फिर बाद में दिक्कत होती है, घाट नहीं मिलता है। फिर ऐसा अर्घ के टाइम पर कोई दिक्कत नहीं होता है, आसपास सब मिलकर ही अर्घ दे देते हैं। अर्घ देने में किसी को कोई मनाही नहीं रहती है।
जी शुक्रिया। हमारे साथ यहाँ और भी लोग मौजूद हैं, हम और भी लोगों से जुड़ते हैं और जानते हैं उनके बारे में कि उनकी कितनी उत्साह है छठ पर्व को लेकर। जी, कितनी उत्साह है छठ को लेकर आपके मन में?
का काफ़ी उत्साह है दुर्गा पूजा से लेकर दिवाली के बाद का जो सीज़न होता है, वही मन करता है कि छठ पे ही, छठ के लिए ही, तो यही छठ घाट का तैयारी चल रहा है।
कब से चल रही है छठ घाट की तैयारी?
हो गया, चार पाँच दिन पहले ही छठ घाट देख लिया जाता है, अब इसी में अभी सफाई चल रहा है, तीन चार घंटा में शायद तैयार हो जाए।
आप एक बार पूरा प्रोसेस बताइए कि छठ घाट के निर्माण में टोटल किन किन स्टेप्स, क्या क्या स्टेप्स आप लेते हैं, कैसे उसका पूरा तैयारी करते हैं, बता दीजिए।
सबसे पहला है सिलेक्शन। आपको छठ घाट में काफ़ी सारे लोग होते हैं, तो सबसे पहले कि आपको छठ घाट सेलेक्ट करना होगा, क्योंकि लास्ट के मौके पे, लास्ट मोमेंट पे आपको छठ का घाट नहीं मिलेगा। तो सबसे पहले कि छठ का घाट सिलेक्शन करना। उसके बाद जैसे देख रहे हैं कि जितना भी यहाँ कचरा है, जितना भी और भी बहुत सारी चीज़ यहाँ मतलब गंदगी है, वो सब साफ़ करने को लेकर। उसके बाद गोबर से लेप लेपा जाएगा छठ घाट को, फिर यही सब प्रोसेस है।
तो जैसा कि हमने जाना, यहाँ पवनैतिन के परिवारजन काफ़ी उत्साह से लगे हुए हैं घाट के निर्माण के लिए। चार पाँच दिन पहले से ही ये जुड़े हुए हैं, यहाँ तक कि लोग दीपावली से पहले ही जुड़ जाते हैं घाट के निर्माण के लिए। इन्होंने बताया पहले ये जगह चुनते हैं, जगह के चुनाव के बाद ये साफ सफाई में लगते हैं। आप तस्वीरों के माध्यम से देख सकते हैं यहाँ पे और भी घाट का निर्माण हो चुका है। वहाँ पे रस्सी लगी हुई है, रस्सी से ये ब्रिगेडिंग कर देते हैं ताकि इनका जगह संरक्षित हो जाए। यहाँ नाम लिखा हुआ है, आप तस्वीरों के माध्यम से देख सकते हैं।
तो लोग काफ़ी उत्साह से लग जाते हैं छठ पर्व के लिए ताकि अर्घ के दिन उन्हें किसी भी परेशानी का सामना ना करना पड़े। वैसे अर्घ देने में लोगों को कहीं दिक्कत नहीं होती है, लेकिन जगह की कमी ना हो इसलिए वो अपनी सुविधा के लिए पहले ही घाट का निर्माण कर लेते हैं। जुड़े रहिए हमारे साथ ऐसी ही खबरों के लिए। सहयोगी कैमरा पर्सन के साथ साक्षी झा, hazaribag updates.